गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 11 जनवरी और आज की इस वीडियो में हम 11 जनवरी से रिलेटेड current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं वो सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं। सो, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। सो, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पूरे पेशेंस के साथ एंड तक बने रहिएगा। और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये चैनल आप ही के लिए बनाया गया है। सो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर सुबह आपको इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो आइए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, जैसा कि कल हमने पढ़ लिया था कि जनवरी 2023 में डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह एशियाई प्रशांत डाक संघ के महासचिव नियुक्त हुए। 13 जनवरी को वाराणसी उत्तर प्रदेश से डिब्रूगढ़ असम तक दुनिया का सबसे लंबा नदी क्रूज गंगा विलास लॉन्च किया जाएगा। किनके द्वारा किया जाएगा? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। इंदौर मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा 17वें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा जयपुर राजस्थान में संविधान उद्यान का उद्घाटन किया गया। पंकज आडवाणी को साल 2022 के लिए एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 27 जनवरी से स्वदेश भारत दर्शन ट्रेन शुरू होने जा रही है। ये मुंबई के छत्रपति शिवाजी टर्मिनस से स्टार्ट होगी। लगभग ये 11 दिनों का और 10 रातों का सफर होगा। स्मृति मंधाना और सूर्य कुमार यादव को ICC T twenty cricket of the year award के लिए नामित किया गया। तमिलनाडु के मंदिरों में हाल ही में श्रद्धालुओं के मोबाइल फोन ले जाने पर रोक लगा दी गई। और ईरान को हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महिला निकाय सीएसडब्ल्यू से बाहर कर दिया गया। हानले डार्क स्काई रिजर्व लद्दाख में स्थापित होने वाला भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व बन गया। इस डार्क स्काई रिजर्व का आप याद रखना, हानले डार्क स्काई रिजर्व, ठीक है। अब बात करेंगे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पहला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य हाल ही में पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया? तो अभी हाल ही में केरल जो है पूरी तरीके से ये डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है। इसके बारे में कुछ जान लो आप। बात हो रही है केरल की, तो केरल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। देखो, केरल के जो अभी वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वो है पिनाराई विजयन। यहाँ केरल की स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को। राजधानी है तिरुवनंतपुरम। यहाँ के जो करंट गवर्नर हैं अभी वो श्री पी सतशिवम है। यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य की अगर बात करूँ तो कथकली है, ओडम है, मोहिनी अट्टम है, काली अट्टम है, पादियानी है, ठीक है। और केरल की सीमाएं जो है तमिलनाडु और कर्नाटक से लगती है। और सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला अभी हाल ही में भारत का पहला राज्य बना है केरल। और केरल सरकार द्वारा आंगनबाड़ी बच्चों के लिए अंडे और दूध योजना की शुरुआत की गई है केरल सरकार द्वारा। और कार्बन तटस्थ खेती के तकनीकों को पेश करने वाला देश का पहला राज्य बना है केरल। तो केरल से रिलेटेड इतनी चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। देखो, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही सेलेक्टेड रहते हैं मेरे सारे वीडियोस में, तो आप इसे ध्यान से पेशेंस के साथ देखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजादी सेट उपग्रह किस स्टार्टअप से संबंधित है जिसे हाल ही में साढ़े सात सौ स्कूली लड़कियों द्वारा निर्मित किया गया? आजादी सेट एक सैटेलाइट है जिसे अभी हाल ही में साढ़े सात सौ स्कूली लड़कियों द्वारा निर्मित किया गया है। तो ये स्पेस किड्स इंडिया स्टार्टअप से संबंधित है। और ये जो आज़ादी सेट उपग्रह है, ये उपग्रह इसरो द्वारा, यानी ISRO Indian space research organisation जो भारत की स्पेस एजेंसी है, द्वारा 16 जनवरी 2023 को लॉन्च किया जाएगा। स्पेस किड्स इंडिया, और याद रखना इसे हाल ही में साढ़े सात सौ स्कूली लड़कियों द्वारा निर्मित किया गया है। और आपके लिए क्वेश्चन है जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे, बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो आपको मालूम होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया? तो ध्यान रखना हर साल 10 जनवरी को जो है विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं कि अब तक कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे को सेलिब्रेट किया गया है। सबसे पहले 1 जनवरी को मनाया गया वैश्विक परिवार दिवस या विश्व शांति दिवस, जिसकी थीम 2023 की है परिवार एक साथ एक उज्जवल भविष्य के लिए एक लचीलापन निर्माण। 2 जनवरी को नेशनल साइंस फिक्शन डे मनाया गया। 3 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय मन शरीर कल्याण दिवस, international mind body wellness day मनाया गया। क्यों मनाया जाता है? तो जो लोग 30 वर्ष से ऊपर आयु के हैं, जिनकी एज 30 वर्ष से ज़्यादा हो गई है, उनको साल में कौन-कौन से टेस्ट करवाने चाहिए, इसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 3 जनवरी को international mind body wellness day मनाया जाता है। 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया। 4 जनवरी 1809 को लुइस ब्रेल का जन्म फ्रांस में हुआ था और आप जानते हो कि इन्होंने ब्रेल लिपि दी थी, जिसकी वजह से जो ब्लाइंड पीपल है वो व्यक्ति पढ़ लिख सकते हैं। ब्रेल लिपि इन्होंने ही दी थी, लुइस ब्रेल ने। 5 जनवरी को यूएस राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया गया। 6 जनवरी को विश्व अनाथ दिवस मनाया गया। अच्छा, ये विश्व युद्ध अनाथ दिवस क्यों मनाया जाता है, इसके बारे में जान लो आप। संघर्ष में, संघर्ष के कारण आ, जो भी बच्चे अपने माता-पिता को खो चुके हैं, उन्हीं बच्चों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे मनाया जाता है विश्व युद्ध अनाथ दिवस, ठीक है। और इसकी थीम 2023 की है युद्ध प्रभावित बच्चों के लिए खड़े होना। और 9 जनवरी को मनाया गया प्रवासी भारतीय दिवस। सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस ये 8 से 10 जनवरी के बीच मध्य प्रदेश के इंदौर में आयोजित किया गया। ये मनाया गया था 8 से 10 जनवरी को, ठीक है। और पहला प्रवासी भारतीय दिवस जो है 2003 में मनाया गया था। अच्छा, ये प्रवासी दिवस मनाया क्यों जाता है, तो ध्यान रखना इसी दिन महात्मा गांधी जो है दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, अपने स्वदेश लौटे थे, इसलिए हर साल 8 जनवरी को हम भारतीय प्रवासी दिवस मनाते हैं। और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया और प्रथम विश्व हिंदी दिवस जो है 2006 में मनाया गया था, इसे भी आप ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किनके द्वारा एस्पायरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है? तो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा ये एस्पायरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। ये होता क्या इसके बारे में जान लो, इसका क्या उद्देश्य है। तो इसका उद्देश्य जो पिछड़े जिले हैं उनका विकास करना, उनका डेवलपमेंट करना इस प्रोग्राम के अंदर किया जाएगा, एस्पायरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम के अंदर। यह कार्यक्रम 31 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में 500 जिलों को कवर करेगी, ठीक है, और जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, जो मतलब इस इन राज्यों में जो भी पिछले पिछड़े जिले होंगे उनका डेवलपमेंट किया जाएगा, ठीक है। एस्पायरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम, इसे ध्यान रखिएगा आप। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, भारतीय मूल की मनप्रीत मोनिका सिंह किस देश की पहली महिला सिख न्यायाधीश बनी? तो ये अभी हाल ही में मनप्रीत मोनिका सिंह जो है ये अमेरिका की भारतीय मूल की है, यानी भारत की रहने वाली है ये। अभी अमेरिका की ये पहली महिला सिख न्यायाधीश बनी है, इसे ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शुरू होने वाला परीक्षा पर चर्चा 2023 की तैयारी की समीक्षा किसने की है? तो अभी हाल ही में धर्मेंद्र प्रधान, ये शिक्षा मंत्री हैं भारत के, इन्होंने अभी हाल ही में इसकी समीक्षा की है। 27 जनवरी 2023 से परीक्षा पर चर्चा शुरू होने जा रही है, जहां प्रधानमंत्री मोदी छात्रों, जो भी स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं और उनके पेरेंट्स हैं, स्टूडेंट्स के जो पेरेंट्स हैं, उनसे ये बातचीत करेंगे। और परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम की शुरुआत ध्यान रखना आप 2018 में हुई थी, ये 27 जनवरी 2023 से शुरू हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव शुरू हुआ है? अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव तो अभी हाल ही में गुजरात के अहमदाबाद में हुआ है। ये एक जी ट्वेंटी की थीम के साथ हो रही है। जी ट्वेंटी की थीम है one earth one family one future, ठीक है, इस थीम को याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अड़सठ देशों के करीब 125 पतंगबाजों ने इस इवेंट में हिस्सा लिया है और 8 से 14 जनवरी 2023 तक ये अहमदाबाद में चलेगी, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव ये गुजरात अहमदाबाद में शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गंगा सागर मेला को राष्ट्रीय दर्जा देने की मांग की है? गंगा सागर मेला, ये आप जानते होंगे, ये मेला जो है पश्चिम बंगाल का एक बहुत ही फेमस मेला है पश्चिम बंगाल का। अभी हाल ही में वहाँ की जो सरकार है उन्होंने कहा कि इसे आप राष्ट्रीय दर्जा दो। पश्चिम बंगाल के मकर संक्रांति के दिन ये गंगा सागर मेले का आयोजन होता है, जहां देश विदेश से आए श्रद्धालु गंगा में डुबकियां लगाते हैं, ठीक है। इसलिए गवर्नमेंट ने कहा है, जो भी पश्चिम बंगाल की गवर्नमेंट है उन्होंने कहा है कि इसे राष्ट्रीय दर्जा दिया जाए। अब बात हो रही है पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। देखो, पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, ठीक है। यहाँ के जो करंट सीएम है वो ममता बनर्जी है। करंट गवर्नर जो है वो सीवी आनंद बोस है।
पश्चिम बंगाल की स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को। यहाँ का राजकीय पशु फिशिंग कैट है। सबसे ज़्यादा आपने देखा होगा कि वहाँ जो आ, खाई जाती है वो फ़िश बहुत ज़्यादा फेमस है, फ़िश और राइस। तो राजकीय भाषा वहाँ की बंगाली है। प्रथम मुख्यमंत्री वहाँ पे श्री प्रफुल्ल चंद्र घोष थे। ये सारे बेसिक से क्वेश्चन है। लोकनृत्य वहाँ काठी है। प्रसिद्ध मेला की बात की जाए, जैसे मैंने बताया गंगा सागर मेला जो है वहाँ का प्रसिद्ध मेला है। राजकीय फूल की बात करूँ तो सेफाली है। और अमर्त्य सेन का संबंध ध्यान रखना पश्चिम बंगाल से ही था, अमर्त्य सेन। और कोलकाता पश्चिम बंगाल का सबसे बड़ा शहर जैसा आप जानते हो। और प्रमुख नदियों की बात की जाए तो हुगली, गंगा, भगीरथी, दामोदर, मयूराक्षी, ये सब वहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। टोटल जिलों की बात की जाए तो 23 है। और अभी हाल ही में ध्यान रखना, पश्चिम बंगाल सरकार के लिए वर्ल्ड बैंक ने एक हज़ार रुपये कर्ज को मंजूरी दे दी है पश्चिम बंगाल के डेवलपमेंट के लिए। और पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा दुआरे राशन योजना को लॉन्च किया गया, वहाँ के सीएम द्वारा दुआरे राशन योजना को लॉन्च किया गया है। और पश्चिम बंगाल को आ, कुछ महीने पहले ही सर्वश्रेष्ठ गंतव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और प्रधानमंत्री मोदी द्वारा डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया गया पश्चिम बंगाल में ही। और कोलकाता के कौस्तव चटर्जी भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे, ये मैंने बताया था अपने प्रीवियस वीडियो में। और अभी उनासीवें जो ग्रैंड मास्टर बने हैं वो है एम प्रणेश, ठीक है, उनासीवें वो ग्रैंड मास्टर हैं। और भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा कोलकाता में ही शुरू की गई है, ध्यान रखिएगा। इतनी चीज़ें आप कोलकाता से रिलेटेड ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में आ, सबसे तेज 1500 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। तो अभी हाल ही में सूर्य कुमार यादव जो है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज यानी 1500 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। स्काई शॉर्ट फॉर्म है सूर्य कुमार यादव का। दुनिया के पहले ऐसे क्रिकेटर बन गए हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में तीन शतक लगाए हैं, ठीक है, इसे ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने 2023 ब्रिटिश जूनियर ओपन में गर्ल्स अंडर 15 स्क्वैश खिताब अपने नाम किया है? तो अभी हाल ही में अनाहत सिंह मात्र 14 साल की है, नई दिल्ली की रहने वाली है। अभी इसने हाल ही में ब्रिटिश जूनियर ओपन में गर्ल्स अंडर 15 स्क्वैश खिताब अपने नाम किया है। ये जो है British junior open girls under 15 squash, ये 4 से 8 जनवरी को यूनाइटेड किंगडम के बर्मिंघम में इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। और फाइनल में इन्होंने मिस्र के सोहेला हजीम को 3-1 से हराया था। और ब्रिटिश जूनियर ओपन हर साल यूनाइटेड किंगडम में जनवरी में आयोजित किया जाता है, ठीक है। अनाहत सिंह, इसे आप याद रखना।
सो, अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस न्यायाधीश को अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया जाएगा? और सेकंड क्वेश्चन है, महिलाओं को रोजगार देने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? इन दोनों क्वेश्चंस को ऑलरेडी मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बता रखा है। सो अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हैं। सो आज की ये वीडियो आपको कैसे लगी, वीडियो के बारे में आपके जो भी ओपिनियंस होंगे वो मुझे कमेंट बॉक्स में आप करके बताइएगा। सो आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हर सुबह आपको इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो आज की इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।